जय हिंद बच्चों। बच्चों मैं अजय कुमार वाराणसी उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल Nav Shikshan पे स्वागत करता हूँ। बच्चों राष्ट्रीय आय एवं योग्यता छात्रवृत्ति परीक्षा 2024 के आए हुए प्रश्नों को मैं आपको बता रहा हूँ NMMS 2024 के। तो ऑलरेडी मैंने मैट के सभी क्वेश्चंस को बता दिया है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने नहीं देखा है तो बी मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए और उसमें मैंने अलग-अलग किया हुआ है। मैट का मानसिक योग्यता का अलग है, विज्ञान, गणित और सामाजिक अध्ययन का अलग मैंने बनाया हुआ है प्लेलिस्ट, तो आप उसको देख लीजिए कि इन प्रश्नों को कैसे हल करना है। ठीक है, तो अब मैंने गणित के भी सामाजिक अध्ययन विज्ञान के तो बता ही दिए हैं, और गणित के भी काफ़ी प्रश्न, जैसे ये वाले प्रश्न हो गए, ठीक है, ये प्रश्न हो गए, और ये आपका रूट वाला हो गया, और ये सभी प्रश्न मैंने बता दिए हैं। ठीक है, और यहाँ तक मैंने बताया हुआ हंड्रेड ट्वेल्व तक, आपके सामने जैसे दिख रहा होगा हंड्रेड क्वेश्चन ट्वेल्व तक बता दिया है। आज मैं हंड्रेड थर्टीन से बताने जा रहा हूँ। कई बच्चे जो यूपी के बच्चे हैं वो थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर 2024 का भी एग्ज़ाम नहीं हुआ है। बच्चों ये देखिए, लास्ट ईयर जिन्होंने दिया था, आप हमेशा एक साल एडवांस का देते हैं। जैसे आप अगर पेपर देखेंगे जो आपने फॉर्म भरा है तो उसमें 2025-26 लिखा है, तो आप समझ जाइए आपके पेपर में भले आप 2024 में देंगे, यहाँ आपके जब आप पेपर देने जाएंगे तो ये आपके पास 2025 यहाँ लिखा रहेगा, जबकि अभी 2024 चल रहा है। तो उसके आप कंफ्यूज मत होइए। और एक और चीज़ है, आप चाहें जिस भी राज्य के हैं बच्चों, मैं हमेशा बताता हूँ कि हर एक राज्य का सिलेबस सेम है। मैंने कई राज्यों के सॉल्व किए हुए हैं, आप देख सकते हैं कि सभी मैच खाते हैं। तो चाहे आप बिहार के हों, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, आप इन प्रश्नों को ज़रूर देखिए। और व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए इंग्लिश हिंदी दोनों देख लिए हैं, लेकिन मैं अभी आपको हिंदी वाले पे फोकस कर रहा हूँ, फिर आप इसको ध्यान से पढ़ लीजिए, फिर मैं प्रश्नों को हल करके बता रहा हूँ। यदि किसी आयत की लंबाई तीन मीटर बढ़ा देने तथा चौड़ाई चार मीटर कम कर देने से उसका क्षेत्रफल बहत्तर वर्ग मीटर कम हो जाता है। देखिए एक पहला कंडीशन ये हो गया, ठीक है। दूसरा कंडीशन क्या है, तथा लंबाई एक मीटर कम कर देने और चौड़ाई चार मीटर बढ़ा देने से उसका क्षेत्रफल अट्ठासी वर्ग मीटर बढ़ जाता है, तो आयत की लंबाई और चौड़ाई का अंतर क्या होगा। ठीक है, तो कुल मिलाकर हमें देखिए दो तरह की सिचुएशन दी गई है। जब हम आयत की लंबाई और चौड़ाई निकाल लेंगे तभी इसको हम घटा पाएंगे। तो देखिए इस सवाल को कैसे हम हल कर सकते हैं, इसको आइए हम लोग समझते हैं। ठीक है, तब इसमें देखिए हमने मान लिया कि जो आयत है उसकी लंबाई हमने मान लिया x, ठीक है, और चौड़ाई मान लिया हमने y। तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। तो पहले कंडीशन में क्या है कि अगर उसकी लंबाई तीन मीटर बढ़ा दी गई, भाई तीन मीटर हमने बढ़ा दिया, और क्षेत्रफल का फॉर्मूला आपको पता है ना, लंबाई गुणे चौड़ाई, लेंथ इंटू ब्रेथ होता है। ठीक है, तो वही मैं अप्लाई करूँगा। लंबाई हमको मिल गई, चौड़ाई भाई कितनी हो गई, चौड़ाई जो है चार मीटर कम कर दी गई। ठीक है, तो चौड़ाई को हम चार मीटर कम कर दे रहे हैं, माइनस कर देंगे तो कम हो जाएगा। ठीक है, देखिए ये लंबाई हो गई, ये आपकी चौड़ाई हो गई, यही होता है। तो जो नया जो क्षेत्रफल बना, ठीक है, वो बहत्तर कम है पहले वाले से, बहत्तर कम है पहले वाले से, ठीक है। तो भाई पहले वाले का क्षेत्रफल कितना था, एक्स और वाई, एक्स गुणे वाई कर देंगे, लंबाई गुणे चौड़ाई, उससे कम है मतलब हम माइनस करेंगे। यही आपको कॉन्सेप्ट समझना है। यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ बढ़ रहा है, बढ़ रहा है तो हम प्लस करेंगे, ठीक है। तो दूसरे कंडीशन में तो इसको पहले हम हल कर लें, फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो इसको हम देखिए बारी बारी से गुणा करें, एक्स वाई, एक्स को पहले वाई से गुणा कीजिए, ये सब समझाया हुआ है, आप प्लेलिस्ट में देख लीजिए बच्चों। Minus four x plus three y, अब तीन से गुणा कर रहा हूँ, माइनस बारह बराबर एक्स वाई माइनस बहत्तर, ठीक है। अब इसमें क्या है, आप देख सकते हैं एक्स वाई एक्स वाई दोनों तरफ है, ये कैंसिल आउट हो गया, या इधर ला के भी आप माइनस कर देंगे तब भी वो कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। अब ये देखिए minus four x plus three y, ये माइनस प्लस का मैंने कॉन्सेप्ट समझाया हुआ है, तो आपको बेसिक वीडियोस देखने होंगे। माइनस बहत्तर, अब माइनस बारह को प्लस उधर ले जाएंगे तो प्लस में बदल जाएगा, प्लस बारह, ठीक है। अब ये हो गया minus four x plus three y, minus कर दिए तो यहाँ कितना आ गया, माइनस साठ। अब मैं क्या कर रहा हूँ, सबको माइनस से गुणा कर दे रहा हूँ, minus minus plus, minus plus minus, ये प्लस। ये मैंने इसलिए किया ताकि ये सही दिखे, माइनस थोड़ा दिख रहा था या अजीब दिख रहा था, ठीक है। ये हमारा हो गया देखिए इक्वेशन वन। परीक्षा में भी आपका जल्दी हो जाएगा, अभी मैं समझा रहा हूँ इसलिए आपको समय लग रहा है, ठीक है। अब देखिए दूसरे कंडीशन में क्या है कि आपको दिख रहा होगा उसका जो लंबाई है एक मीटर कम कर दी गई भाई, एक मीटर कम कर दी गई। चौड़ाई जो है वो चार मीटर बढ़ा दी गई, चार मीटर बढ़ा दी गई। नया क्षेत्रफल जो है वो कितना है, अट्ठासी बढ़ जाता है, तो इसमें प्लस अट्ठासी कर दे रहा हूँ। जैसे इसको हल किया अब इसको हल कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा x y plus four x, अभी मैंने एक्स से गुणा किया, अब मैं माइनस वन से गुणा करने जा रहा हूँ, माइनस वाई फिर माइनस फोर बराबर एक्स वाई प्लस अट्ठासी, ठीक है। अब देखिए दोनों तरफ एक्स वाई एक्स वाई है, काट दिया हमने, four x minus y minus चार को उधर ले जाएंगे, अट्ठासी में जोड़ दीजिए, कितना हो गया नाइन्टी टू, ठीक है। तो फोर एक्स माइनस वाई ये नाइन्टी टू, ये देखिए दूसरा इक्वेशन हो गया। अब हम क्या करेंगे, पहले इक्वेशन को दूसरे इक्वेशन में घटा देंगे ताकि एक हमें मान मिल जाए। अभी आप समझेंगे इसका फ़ायदा क्या होता है, ठीक है। माइनस थ्री वाई बराबर सिक्सटी, यही ना है, ठीक है। अब इसका नियम क्या है, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस होगा, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस होगा, यहाँ प्लस है कोई चिन्ह नहीं है तो प्लस है तो यहाँ माइनस होगा, ठीक है। ये देखिए कट गया, ये प्लस था तो ये कितना हो जाएगा आपका प्लस थ्री वाई में से माइनस वाई घटा दीजिए, टू वाई, इसको घटा दीजिए, ये हो जाएगा आपका थर्टी टू। ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई का नियम लगाएंगे, दो उधर चला जाएगा, ठीक है, तो इसको दो से हम भाग दे देते हैं, या तो दोनों तरफ दो से भाग दीजिए, ऐसे भी कर सकते हैं। तो ये आ गया आपका सोलह, तो y की वैल्यू हमारी आ गई सोलह। ठीक है, अब हम क्या करते हैं कि इसको हम किसी एक इक्वेशन में डाल देते हैं। तो हम देख रहे हैं कि इस वाले इक्वेशन में four x minus y minus sixteen minus सोलह, ये वाले में डाल रहा हूँ ना, ठीक है, सेकंड वाले में, बराबर नाइन्टी टू। फोर एक्स, ये आपका सोलह उधर चला जाएगा, प्लस हो जाएगा, ये हो गया आपका एक सौ आठ। ठीक है, x बराबर क्या हो जाएगा, नियम क्रॉस मल्टीप्लाई नियम के तहत एक सौ आठ बटे चार। ठीक है, इसको हम काट देंगे तो ये आएगा आपका सत्ताईस मीटर। ठीक है, अब अंतर पूछ रहा है भाई, x सत्ताईस है तो दूसरा वैल्यू क्या निकला है आपका सोलह, तो सोलह घटा देते हैं, बस अंतर ही तो पूछा है लंबाई और चौड़ाई में, घटा दिए तो कितना आ गया ग्यारह। ठीक है, तो हम ऑप्शन में देख रहे हैं आपका बच्चों, इसलिए ऑप्शन नंबर वन जो है वो करेक्ट है। ठीक है, अब मुझे उम्मीद है आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, और समझ में नहीं आया तो वीडियो दोबारा से देखिए। और जिन बच्चों की गणित बहुत ही कमज़ोर है वो नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा कक्षा छः के गणित के मूल वीडियोज़ हैं, मैथ्स के बेसिक वीडियोज़ हैं, उसको देखिए, आपको सब चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ठीक है, अब देखिए दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है। ये क्वेश्चन इंग्लिश हिंदी दोनों में बल्कि दिखा दूं मैं। यदि एक समबहुभुज की भुजाओं की संख्या पाँच है, ठीक है, वो पेंटागन है, तो उसके प्रत्येक अंतःकोण की, की माप होगी। ये देखिए, ये जरूर सवाल आता है, भुजाएं बदल दी जाती हैं। If the number of sides of a regular polygon is five then the measure of its each interior angle will be. बच्चों इसके लिए एक बेसिक फॉर्मूला आप याद रखिए, ठीक है, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड फोर्टीन, ये हमेशा आपको काम आएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए प्रत्येक जो अंतःकोण इंटरनल एंगल है उसका निकालने के लिए जो फॉर्मूला है n minus two into one eighty degree by n. अब n क्या है, n वह है जहाँ भुजाओं की संख्या है, n बराबर क्या है आपका पाँच है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या करना है हमें कि n की वैल्यू हम पुट कर देते हैं five minus two into one eighty by five. बच्चों देखिए, अगर ऐसे ही आपको समझ के पढ़ना है तो यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए कि सर एकदम समझा के और ऐसे ही पढ़ा दीजिए। मैं फिर अगर भगा के पढ़ाऊँ कि हाँ मैंने आज दस सवाल करा दिए, बारह सवाल करा दिए, लेकिन बच्चों देखिए कुछ कठिन सवाल आते हैं। ये देखिए केवल फॉर्मूला अगर आपको पता रहता है तो इसमें कुछ समय नहीं लगना है। ठीक है, तो कुछ चीज़ें आपको याद करनी पड़ेंगी और कुछ चीज़ें आपको समझ के चलनी पड़ेंगी। ठीक है, पाँच में से तीन घटा दीजिए, दो तो तीन आ गया, फिर पाँच से इसको हम काट दें तो ये आ जाएगा आपका थर्टी सिक्स। तो थ्री इंटू थर्टी सिक्स ये हम करेंगे तो आ जाएगा आपका एक सौ आठ डिग्री। ठीक है, तो ये ऑप्शन नंबर फोर क्यों सही है अब आपको पता चल गया होगा कि अंतःकोण का माप जो है एक सौ आठ डिग्री। परीक्षा में क्या होगा, एन का मान बस बदलेगा, यानी कि भुजाओं की संख्या बदलेगी, फॉर्मूला आपका यही रहेगा। ठीक है, तो इस तरह से आप इस सवाल को करेंगे। तो बच्चों देखिए आज का वीडियो थोड़ा सा फिर लंबा भी हो रहा है, मैं दस मिनट पंद्रह मिनट का ही सोचता हूँ और स्कूल जाने का थोड़ा समय भी हो रहा है मेरा, तो इस हिसाब से अभी मैं वीडियो बंद करता हूँ। वीडियो अगर पूरे क्वेश्चंस आपको जानना है, मैं होमवर्क में दे दे रहा हूँ इसको आपको, ठीक है, तो आप ये प्रश्न देख लीजिए क्वेश्चन नंबर हंड्रेड फिफ्टीन, ठीक है, और आपको अगर सब प्रश्न जानने हैं, ठीक है, ये देखिए पूरे प्रश्न समझने हैं तो कमेंट सेक्शन में आपको देखिए कमेंट करना पड़ेगा। बस दो चार बच्चे कमेंट करते हैं कि हाँ सर बता दीजिए, ठीक है, तो आपको कमेंट देखिए करना पड़ेगा। इंग्लिश हिंदी दोनों में सवाल आपका दिख रहा है, देखिए काफ़ी बेहतरीन प्रश्न है, ठीक है। दिल्ली में, बिहार में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश के और छत्तीसगढ़ में ऐसे ही सवाल आते हैं, ठीक है, कोई अंतर नहीं है, मैंने सवाल बताया हुआ है, तो आप हर एक सवाल को देख लीजिए, ठीक है, और अगर आप इसको हल कर पाते हैं तो यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में आप क्वेश्चन नाइनटीन, क्वेश्चन वन ट्वेंटी का ये आंसर होगा, क्वेश्चन वन ट्वेंटी का ये आंसर होगा, इस तरह से आप उत्तर उसमें लिख दीजिएगा। तो देखिए सवाल आपके सामने है। अब ये देखिए इसके बाद यहाँ से आपका विज्ञान शुरू हो रहा है, तो एक सौ बाईस तक है, ठीक है, क्योंकि देखिए सवाल अगर समझाना है अच्छे से तो समय बच्चों लगता है, ठीक है, लेकिन अगर आप एक बार समझ लेते हैं, प्रश्नों को अभ्यास कर लेते हैं, तो आपको कोई भी समस्या नहीं होगी, आप खेलते खेलते इन प्रश्नों को बच्चों कर लेंगे, ठीक है। तो कैसा लगा आज का वीडियो ज़रूर बताइएगा। Thank you, thank you very much.